जवलपुर में नकली नोट फैक्टरी के मामले में गरफतार आरोपी नरेश आसवानी से कड़ी पूछताच खिजा रही है दो दिन की रिमांड ली गई है CSP अकलेश कौर के अनुसार रिमांड के माध्यम से अब तपती शुरू हो जाएगी नकली नोट छापने के इस मामले में और भी कई लोग शामिल हो सकते हैं कहां नोट की सप्लाई की गई है ऐसी तमाम बाते हैं जो इस पस्ट होने वाली है गोहलपुर सहथ हनमान ताल, खाना पुलिस ने संयुक्त कारवाहि को अंचाम देते हुए छापा मारा था और नकली नोट बनाने वाली फ्रेक्टरी का खुलासा हुआ था यहां प्रिंटर और अन अनुपयोगी और उपयोगी दस्तावे जब्द किये गए थे इसमें जो मुख्या रोपी है नरेश आसवानी उसकी दो दिन की पुलिस रिमांड ले गई है जिसमें पूस्ताच की जाएगी कि इसके दोरा नोट कहां कहां खफाये गए हैं और भी अगर इसने प्रिंट करके कहीं रखे हैं तो उनको भी जब्द किया जाएगा बुड़ाबी में ना पड़े पस्ताना इसलिए आज ही रिटारेडमेंट प्लान जरूर अपनाना पैंशन योसना एवन सेवाहित को संपर करें डबल सेविन फोर एट नाइन थी सिक्स तू सिक्स पाय